नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. नए भारत में अमृतकाल में लोगों के मन में अपने ही देश के नागरिकों के लिए कितना विष भर गया है कि किसानों को Middle Finger दिखाने वाली, किसानों को गाली देने वाली लड़की को भी ब्रेवो गर्ल कहते हुए वाहवाही की जा रही है। वरिष्ठ पत्रकार गगनदीप सिंह ने एक वीडियो शेयर किया है Bharat Bandh का, जहां एक लड़की को किसानों पर गुस्सा आ जाता है। जाम की वजह से लड़की इतना गुस्सा हो जाती है कि संस्कार भूल जाती है और लड़की क्या करती है किसानों के विरोध में, जरा ये वीडियो देखिए। ये वीडियो आप देखिए, किसानों को Middle Finger दिखा रही है दोनों हाथों से, नचा नचा कर और हंसते हुए Middle Finger दिखा रही, बुजुर्ग किसान को भी Middle Finger दिखा रही है और गुस्सा आ जाता है लड़की को। कमाल देखिए। और जब पत्रकार घेरते हैं और पूछते हैं कि मैडम आप किसानों को गाली क्यों दे रही हैं, तो उसके बाद बहाने सुनिए। उसके बाद लड़की कहती है कि किसानों ने मुझे छुआ कैसे?
आप हमारे को रोक क्यों रहे हो?
मैडम हम तो पत्रकार हैं, हम पत्रकार हैं, हम नहीं रोक सकते आपको।
तो लड़की कहती है कि मुझे हाथ क्यों लगाया, जबकि वीडियो में आप यहां से अगर देखेंगे तो कहीं भी हाथ लगा हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। लड़की ही खुद उंगली दिखा रही है और किसान कहते हैं कि ऐसे क्यों कर रही हो, किसान वीडियो बनाते हैं। उसके बाद लड़की फिर से उंगली दिखाती है। जब पत्रकार पूछते हैं कि मैडम आप किसानों को गालियां दे रही हो, आपको शर्म नहीं आती क्या, उसके बाद दबाव में आ जाती है, कहती है कि मुझे छुआ कैसे, मुझे रोका कैसे। इस तरह के बहाने सुनने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या किसानों के साथ किसी लड़की को ऐसा व्यवहार करना चाहिए? आप किसानों से अलग विचार रख सकते हो, आपको भी विचारों की स्वतंत्रता रखने का अधिकार है। इस बात का भी अधिकार है कि आप किसानों का विरोध भी कर सकते हैं, लेकिन संस्कार नहीं भूलने चाहिए। और इसके बावजूद लड़की के समर्थन में किस तरह के कमेंट किए जा रहे हैं, देखिए। मधुर सिंह लिखते हैं कि इस बहादुर लड़की को सलाम है जो इस भीड़ के खिलाफ खड़ी हो गई। एक और अंधभक्त लिखते हैं कि ब्रेव लेडी, इसको तो पद्मा अवार्ड देना चाहिए। कर्मा नाम के एक ट्विटर हैंडल से लिखा जाता है कि ब्रेव लेडी, बहुत हो चुका किसानों का सम्मान। इसके अलावा ये crime master Gogo parody account है, इससे भी लिखा गया कि हम में से ज्यादातर लोग इस लड़की के साथ हैं जो बहुत बहादुर है। और आगे लिखते हैं कि बोल वो रहे हैं पर शब्द हमारे हैं। गणेश लिखते हैं जिसने भगवान की फोटो लगाई है, गणेश जी की फोटो लगाई है, कम से कम उन्हें तो थोड़े संस्कार होने चाहिए। और क्या लिखते हैं, ब्रेव लेडी। तो ऐसे अनेक लोग ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर इस लड़की की वाहवाही करते हैं। कमाल यह है कि ऐसे लोग धर्म की राजनीति की भी बात करते हैं, धर्म की बात करते हैं। तो क्या धर्म हमें यह सिखाता है कि बुजुर्गों का ऐसे सम्मान किया जाए?
अगर आप किसानों से सहमत नहीं है तो सभ्य भाषा में, या आपको गुस्सा भी आ जाए तो भी सही शब्दों का इस्तेमाल करके आप अपना विरोध प्रकट कर सकते हैं, लेकिन किसी को Middle Finger दिखाना, गालियां देना, इस तरह के संस्कार की इजाजत ना कानून देता है, ना धर्म देता है, ना संस्कार देते हैं। आप लड़की के किसानों को इस तरह Middle Finger दिखाने पर और सोशल Media पर उसकी वाहवाही करने पर क्या सोचते हैं कि किस तरह के नए भारत का निर्माण किया जा रहा है, जहां भगवान के नाम पर हम भक्ति का दिखावा तो करते हैं, भगवान को तो मानते हैं, भगवान के नाम पर राजनीति तो होती है, लेकिन भगवान के दिखाए मार्ग पर नहीं चलना चाहते, भगवान के दिए संस्कारों पर नहीं चलना चाहते और बुजुर्गों के साथ ऐसा व्यवहार किया जा रहा है। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।